नंश्य प्यारी बच्चों स्वाबत है आपका राम लोग शर्मा चैनल पर और मैं आए आपको राम लोग सर्मा मेरी वीडियो को आप से एर जरूर करें क्योंकि मैं बहुत बात बताने वाला हूँ और ये वीडियो खास्त हो पर उन सभी बच्चों के लिए जरूर है जो जिन बच्चों का जो mathematics है वो interesting subject नहीं है दूसरे subject उनके interesting subject हैं बाकी सभी बच्चे इसे करें तो बहुत अच्छी बात होगी मैं कुछ 10 question 10-15 question ऐसे बताने वाला हूँ जो 100% आएंगे इस बात पर यकिन बिल्कुल ना करें कि वो ही आएंगे उसके जैसे आएंगे जैसे chapter 1 की बात करें हम तो LCM और HCM जरूर question आने वाला है एक investment में मत्प्रूव करने के लिए आपको जरूर 100% question आने वाला है chapter 2 की मैं बात करूँ तो जो exercise 2.2 है वहाँ बात करके relation से बताने के लिए question आएगा two digit number वादे question कर लें उन मैंसे आपको question आ जाएगा अगर कोई question बदल के भी आएगा तो यह question choice में जरूर आएगा मेरा ऐसा मानना है chapter 4 की बात करें तो वहाँ भी आपको इसी type की question word problems में से करें D निकालना जरूर सीखने वहाँ से भी आपको एक question आने वाला है chapter 5 की बात करूँ में तो chapter 5 में यारी कि AP में आपको दो equation वाले question कर लें ठीक है ना? दो equation वाले question कर लेंगे, SM माता question कर लें यानिकि जिसमें SM दिया हुआ होता है और AL निकालना होता है इस type के question कर लें चैप्टर 6 में आप फ्योरम करें, daily करें लेकि ध्यालक ना है कि मैंने टाइटल रखा है वो रखा है कि daily करेंगे ये question आप, daily आप 15 दिन कर लेती है आप 100% 40 number बड़े हराम से लेहाएगे, chapter 7 लेकि बहुत साफ है chapter 7 में, 1.UP है और वो 2 points से equal distance पर है, तो ये question आपको आने ही आने वाला है, obviously आपने basic mathematics लेया होगा, आसानी calculation आएंगी, एक area of triangle equal to 0 का question जरूर आएगा, तो इसे भी आप जरूर करें, chapter 8 को छोड़े बिल्कुल भी नहीं, जो chapter 8 से भी आसान question आने वाला है, आप जो table बनाने सीख जाएं, और table की value रखने सीख जाएं, chapter 9 के question की, आप habit ब 10-15 question कर लीजिए, simple वाले question आपको आने वाले, chapter 10 में से भी theorem कर लीजिए, आप equivalent length की, आप chapter 11 की बात करें, तो construction आप डेली करें, आप जरूर डेली करें, आपको एक question तो 100% वहाँ से मिलेगा ही मिलेगा, आप chapter 13, chapter 13 में यार क्या करिए, कि chapter 13 जो है, उसमें सारे formula का chart बना कर, formula का chart बना ले, cube, cube, cylinder, cone, sphere, hemisphere और formula लाया कर दें, आपका question जरूर हो जाएगा, mean, more, medium तो करना बहुत जरूरी है, आप अराम से कर सकते हैं, और probability के question आप बैठे बैठे लेटे लेटे भी पढ़ते रहेंगे, दो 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 तीन तीन question तो आपका काम असानी से हो जाएगा यह जो मैंने material बताया है, पास होने की तो बात बहुत दूर है, यह 40-45-50 संबर आपको असानी से देगा, वीडियो को share करें, मेरे साथ बने रहें, मेरे साथ आप मेरे चैनल पर, वसेस्ट अकाडमी पर, अनकाडमी पर, आप लाइव क्लास वहाँ पर देख सकते हैं, फ्री क्लास देख सकते हैं, यूट्यूब चैनल पर आ सकते हैं, राम रूप सर्मा चैनल और वसेस्ट अकाडमी तो आप लोगों के लिए बने हुए, सबस्क्राब ज़रूब करते हैं, थैंक्यू वेरी मुच, एंड और लाइव